तो दोस्तों, क्या आप लोगों को भी आपका जो Modi Yogi का phone है उसके अंदर जब से आप लोगों ने इसको अपडेट किया है तो अपडेट करने के बाद आप लोगों के मोबाइल phone के अंदर आप लोगों को एक एरर शो हो रहा है, could not enroll your phone, contact support if the problem continues, error code 51010Support. अगर आप लोगों को भी सेम यही एरर आपके मोबाइल phone के ऊपर देखने को मिल रहा है तो आपको इसको कैसे सॉल्व करना है, तो वीडियो को स्टार्ट करता हूं मैं एंड आप लोगों को बताता हूं कि इसको सॉल्व करने का आप लोगों को क्या ट्रिक्स एंड मेथड यूज करनी है। तो इसको सॉल्व करने के लिए आप लोगों को कुछ नहीं करना है। आप लोगों को सबसे पहले तो क्या करना है, आप लोगों को जो है यहाँ पे आपको जो पावर बटन है उसको आपको दबा के रखना है। दबा के रखने के बाद आप लोगों को इसको रिस्टार्ट कर देना है। रिस्टार्ट करने के बाद आप लोगों का जो मोबाइल phone है वो यहाँ पे रिस्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप लोगों को यहाँ पे थोड़ा वेट करना है। वेट करने के बाद जैसे हमारा जो phone है यहाँ पे रिस्टार्ट हो रहा है, या फिर आप लोग इसको पावर ऑफ करके दोबारा ऑन करेंगे तो ये पावर ऑफ करने से आपका ऑन नहीं होगा, आपको ये रिस्टार्ट ही करना पड़ेगा। तो आप लोग देख सकते हैं मेरा जो मोबाइल phone है यहाँ पे मैंने जैसे इसको रिस्टार्ट किया तो रिस्टार्ट करने के बाद मेरा मोबाइल phone जो है यहाँ पे रिस्टार्ट होना स्टार्ट हो चुका है। एंड बहुत से लोगों को यही प्रॉब्लम आ रहा है कि उन्होंने जब से कल रात से अपने मोबाइल phone को अपडेट किया या फिर किसी का ऑटोमेटिकली अपडेट हो गया है तो उनका मोबाइल phone ऑन नहीं हो रहा है। उनको यहाँ पे ऑटोमेटिक अपडेट के कारण एक ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही थी जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाई है। तो अब आप लोग देख सकते हैं मेरा मोबाइल phone जो है, मेरे मोबाइल phone यहाँ पे ऑन हो चुका है। ऑन होने के बाद आप लोगों को यहाँ पे मैं सब कुछ लाइव दिखा रहा हूँ, मैं आपको कोई फेक चीज नहीं दिखा रहा हूँ। आप लोग देख सकते हैं जैसे मैंने इसको यहाँ पे रिस्टार्ट किया तो रिस्टार्ट करने के बाद मेरा जो एरर आ रहा था वो यहाँ पे एरर सॉल्व हो चुका है। एंड आप लोग देख सकते हैं मेरा मोबाइल phone यहाँ पे ओपन हो चुका है। एंड मैं अब आप लोगों को इसमें आगे भी दिखाता हूँ कि इसमें क्या होने वाला है। तो मैं आप लोगों को इसमें लॉक वगैरह यहाँ पे सब कुछ खोल के दिखाने वाला हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं मेरा मोबाइल phone ओपन हो चुका है। एंड जैसे मैं यहाँ पे लॉक खोलूंगा तो मेरा मोबाइल phone यहाँ पे लॉक भी हो चुका है एंड phone इज स्टार्टिंग। तो ये ट्रिक्स एंड मेथड यूज करना आप लोग भी। अगर फिर भी आप लोगों को कोई प्रॉब्लम आती है तो आप लोग मेरे को डीएम कर देना, मैं आप लोगों को कमेंट सेक्शन में उसका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बता दूंगा, या फिर आप लोग मेरे को जिस टॉपिक पे भी वीडियो चाहिएगा बता देना। तो यही इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहता था। अगर आपको ये एरर शो हो रहा है तो इस तरीके से आप लोग इस एरर को सॉल्व कर सकते हैं।